दोस्तों जैसा कि आपने भी थमनिले में देखा है कि आज एक दीवे से मैचों में सबसे बड़ा रिकॉर्ड बना है जी हाँ दोस्तों आज इंगलेंड और निदरलेंड के बीश में पहला ODI मुकाबला खेल लगया निदरलेंड ने टॉस जित करके बॉलिंग करने का नीने लिया और यह निने उनका सही भी साबित हुआ क्योंकि जेसन रॉय को दोस्तों शेन स्नेटर ने जल्द ही एक रन के नीज स्कोर पर आउट कर दे लेकिन इसके बाद शिरू होती है असले कहानी पीटर सॉल्ट और डेविट मलान यह दो बल्ले बाद जोने ऐसा तुफान ल लान ने बहुत ही बड़ी साज़दारी की 222 रंगी पार्टनर्शिप करने के बाद एक ऐसा तुफान लाया जोस बटलर ने किस तुफान में निंदरलेंड की सारी बॉलिंग की धज्या उड़ गई दोस्तों जोस बटलर इस नाम से हम काफी जादा वाकिफ है जोस बटलर ने 14 चकके और 7 चकके की मदद से 172 बनाया है 231 के स्ट्राइक रेट से इवान मॉर्गन की बात करे और जेसन रॉय की बात करे यह दोनों बहुत ही जल्दी आउट होगा थे लेकिन सॉल्ट मलान और लायम लिविंग स्टोन और फिर जोस बटलर इन्होंने मिल करके टीम का स स्कोर 498 रन यानि की 500 रन से मात्र दो रन कम का स्कोर निदरलेंड कमजोर बॉलिंग खिलाफ किया है कमजोर बॉलिंग की पुर धज्या इस टीम ने उड़ा दी है दोस्तों लिविंग स्टोन की बात करे चैसेट रन मात्र 22 गेंदो में 6 चको और 6 चको की मदद से दोस्तों इस टीम ने इस पारी में टोटल कुल्मिला के 26 चक के लगाए है जी हां दोस्तों 26 चक के इस इनिंग में लगे है वही दियम चौको की बात करें दोस्तों तो 36 चौके इस इनिंग में लगे है यानि कि कुल्मिला के टोटल 60 बॉंडरी 489 के स्कोर में लगी है क्या यह रिका करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिए